हाय, आज मैं आपको स्किन कैंसर के बारे में बात करूंगी। तो स्किन कैंसर्स होते क्या हैं? अगर हमारी स्किन पे कोई ग्रोथ है जो बहुत ही लंबे समय तक बनी हुई है, उसमें कोई निशान बना हुआ है, कोई ग्रोथ है, कोई घाव है, कोई ब्लीड कर रहा है जो हील नहीं हो रहा है, बड़े लंबे समय तक ऐसे ही बना हुआ है, हालांकि हमने उसका ट्रीटमेंट भी लिया है, हम उस पर दवाइयाँ भी लगा रहे हैं, पर फिर भी हील नहीं हो रहा है, तो ये एक लक्षण हो सकता है कि आपको स्किन कैंसर हो। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा मोल्स होते हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन उसमें कोई भी चेंज आ रहा है, जैसे कोई बहुत पुराना मोल है, अचानक से आपको उसमें खारिश होने लगे, वो ब्लीड करने लगे, उसकी साइज़ अचानक से बढ़ने लगे और वो उसके बॉर्डर्स इरेगुलर होने लगे, तो ये बिल्कुल भी अच्छा साइन नहीं है और इसे बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें पहचानना है कि अगर कोई घाव है तो हम उसकी स्क्रीनिंग करवाएं। अपने आप कोई भी उपचार घर पे उसका अपने आप नहीं करें और उसको आप जाके डॉक्टर को दिखाएं। क्या होते हैं स्किन कैंसर और कितने तरह के होते हैं, ये भी पहचानना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो अगर कोई, जो हमारे जो कैंसर के टाइप्स होते हैं वो हो सकते हैं basal cell, squamous cell carcinoma और इसके अलावा मेलेनोमा भी, ये भी बहुत ही एग्रेसिव होता है। तो जो स्किन कैंसर्स होते हैं वो यूजुअली किस तरह के लोगों को होते हैं, तो जो हमारे देश में है, जो हमारी स्किन टाइप है वो है डार्क, और usually skin cancers white skin में ज़्यादा होते हैं, पर इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि हम जो डार्क स्किन के हैं उनको स्किन कैंसर बिल्कुल भी नहीं हो सकता। हालांकि incidence compare to white skin के कम होता है, पर नहीं होता ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमें भी स्किन कैंसर हो सकते हैं। कॉमनली जिनको स्किन कैंसर्स होते हैं जो एरियाज़ पे, वो जो स्किन जो हमारी लाइट में एक्सपोज्ड होती है, जैसे हमारा फेस है, आर्म्स हैं जो हमेशा लाइट में एक्सपोज्ड होते हैं, तो उन एरियाज़ में स्किन कैंसर्स होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। लेकिन फिर मेलेनोमा एक स्किन कैंसर, ऐसा स्किन कैंसर है जो अदर एरियाज़, मतलब जो हमारी स्किन एक्सपोज नहीं है लाइट के, वहाँ पर भी हो सकता है। तो रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं और कौन से वो लोग हैं जिनको स्किन कैंसर होने के ज़्यादा चांसेस हैं? तो रिस्क फैक्टर है अगर कोई बहुत ओल्ड एज हो, जिसको कोई लॉन्ग स्टैंडिंग लीजन हो, या फिर कोई फैमिली हिस्ट्री हो, या फिर उन्होंने पहले भी स्किन कैंसर का ट्रीटमेंट लिया हो। हम इसके बचाव कैसे कर सकते हैं? तो बचाव बहुत ही आसान है। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि पीक सन का टाइम होता है 10 से 4 बजे, उस टाइम पे कोशिश करें कि बाहर ना जाएं, लेकिन फिर भी आपको अगर जाना पड़ता है तो इस ड्यूरेशन के बीच में सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं। एसपीएफ का बिल्कुल ध्यान रखें। एसपीएफ जो सनस्क्रीन का होना चाहिए वो 30 प्लस होना चाहिए और बाहर जाने से आपको 30 मिनट्स प्रायर स्किन पे अच्छे से और बहुत लिबरल एप्लीकेशन होना चाहिए। ये सनस्क्रीन आपके सारे दिन के लिए प्रोटेक्शन देगी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। It should be apply three times per day, मतलब आपको हर चार घंटे पे सनस्क्रीन बहुत ही अच्छे तरीके से लगाना है। इसके अलावा आप अपनी स्किन को जो भी एक्सपोज्ड पार्ट है उसको क्लोथिंग से भी कवर कर सकते हैं, मतलब आप आर्म्स को पूरा फुल आर्म्स पहन सकते हैं। लोग अपनी स्किन को टैन करते हैं, तो जो लोग टैन करते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा प्रोन होते हैं कि उनको स्किन कैंसर होने के चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। और अपनी डाइट का ध्यान रखें, मतलब जो भी बहुत ज़्यादा जंक फूड नहीं, आप जो हेल्दी डाइट है वो लें। तो जो सन प्रोटेक्टिव एजेंट्स हैं जैसे विटामिन ए है, सी है, भरपूर मात्रा में लें तो ये भी काफ़ी हद तक बचाव करेगी। जब ये पता चलता है कि ये जो स्किन का लीजन है आपका ये कैंसर है, सबसे पहले उसकी बायोप्सी ली जा सकती है। तो बायोप्सी के बाद अगर ये लोकलाइज्ड है, मतलब वहीं पर लिमिट है, उतनी ही स्क्रीन स्किन पर है, तो उसको या तो जलाया जा सकता है या फिर सर्जरी करके उसे काट के निकाला जा सकता है। लेकिन अगर ये ग्रोथ अदर एरियाज़ में, स्किन के अदर पार्ट्स में भी चला गया है या बॉडी पार्ट्स में चला गया है, तो उसको हम या तो कीमोथेरेपी दे सकते हैं या फिर हम रेडिएशन थेरेपी भी एक ऑप्शन होता है ट्रीटमेंट का।